Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक VACANCY से रिलेटेड वीडियो लेके आया हूँ। इससे पहले मैं वीडियो को आगे बढ़ाऊँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आज <clears throat> तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आप नोटिफिकेशन नहीं चाहते हैं, आप बस चाहते हैं कि मुझे VACANCY पता चल जाए बट नोटिफिकेशन नहीं आए, तो आप चैनल को खाली सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जब आप न्यूज़ फीड को, मतलब जो पहला पेज आता है यूट्यूब का, आप जब उसको स्क्रॉल कीजिएगा तो मेरा वीडियो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अगर इंटरेस्टेड होंगे, इंटरेस्टिंग होगा तो आप क्लिक कीजिएगा, वरना मत कीजिएगा। चलिए, तो आज <clears throat> मैं आपको एक VACANCY से रिलेटेड वीडियो बताता हूँ। ये जो VACANCY है ये इंटरनेशनल VACANCY है, क्योंकि बहुत लोगों का एक लंबे टाइम से कमेंट आ रहा था, खासकर जो आई आई टीज़ में हैं और बीटेक वाले हैं, उनका कमेंट आ रहा था कि विदेश में अपना करियर कैसे बनाएँ, ऑस्ट्रेलिया में कैसे बनाएँ, अमेरिका में कैसे बनाएँ, जापान में कैसे बनाएँ, तो ऐसा कमेंट आ रहा था। तो आज मैं ऐसे ही एक वीडियो लेके आया हूँ Rio-Tinto के बारे में। Rio-Tinto एक कंपनी है जिसके द्वारा VACANCY निकाला गया है। कोई भी अप्लाई कर सकता है, आप इंडियन है तो ऑब्वियस सी बात है अप्लाई कर सकते हैं, तभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। Rio-Tinto के बारे में मैं पहले आपको थोड़ा सा इन्फॉर्म कर देता हूँ। Rio-Tinto ऑस्ट्रेलिया का एक कंपनी है जो दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनिंग का कंपनी है। Rio-Tinto के बारे में आप जब विकीपीडिया कीजिएगा तो आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, मैं हल्का आपको आइडिया देता हूँ। <clears throat> Rio-Tinto Coal Sector में सबसे बड़ी कंपनी है दुनिया का। Coal India Limited की बात करें तो ये सेकेंड नंबर पे आता है, पहला नंबर पे Rio-Tinto आता है। तो Coal India Limited का अगर इतना क्रेज़ है जो सेकेंड नंबर पे आ रही है, तो पहला नंबर पे जो Rio-Tinto है उसका कितना क्रेज़ होगा आप समझ सकते हैं। ये कंपनी थोड़ा सा कम VACANCY निकालती है और कम लोगों को हायर करती है, क्योंकि ये फुल्ली मैकेनाइज्ड माइन से रखी हुई है। इसमें मेन पावर बहुत कम है, लेकिन अगर एक बार सिलेक्शन हो गया तो इतना सारा पर्क्स देती है, अलाउंस देती है कि फिर आपका मज़ा ही मज़ा है। उसके बाद ऑस्ट्रेलियन आपका करेंसी के हिसाब से पैसा मिलेगा, कन्वर्ट करेंगे इंडियन रुपीज़ में तो अच्छा खासा पैसा हो जाएगा। चलिए, तो फिलहाल हम कंपनी के बारे में बात करते हैं। Rio-Tinto जो है वो लगभग 100 साल से ऊपर का समय हो गया इस कंपनी का। 1873 में ये कंपनी बनाया गया था। ये पहला दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनिंग का कंपनी है और सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है मेटल और माइनिंग सेक्टर में। यानी अगर Metal Sector में बात करें, ये बहुत सारा मेटल का माइनिंग करती है, जिसमें एक जो सबसे बड़ा मेटल है वो है बॉक्साइट और iron ore. Bauxite iron ore का माइनिंग भी करती है, रिफाइनिंग भी करती है, मैन्युफैक्चरर भी करती है और मार्केटिंग भी करती है। इसका हेडक्वार्टर लंदन में है और इसका एक और ऑफिस जो है वो मेलबर्न में है, जो कि ऑस्ट्रेलिया में ही पड़ता है। तो इस कंपनी को फॉर्ब्स वॉर्ब्स जो फॉर्ब है ये सब सब बहुत सारा आर्टिकल में दिखाया गया है, उतना बेकार का बात नहीं करते हैं। फिलहाल हम आगे आते हैं डायरेक्टली इस कंपनी में VACANCY आप कैसे देखेंगे, कैसे अप्लाई करेंगे। तो देखो यार, ये सब जो इंटरनेशनल कंपनी होती है ना, इसके नाम पे बहुत सारा फ्रॉड होता है, तो थोड़ा सा सतर्क रहना है। ऐसा नहीं कि कोई भी लिंक आए तो क्लिक कर देना है, कोई भी मेल आए तो देख लेना है। तो इसको ऑफिशियल आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा कि क्या ऑफिशियल साइट कौन सा है। तो सबसे पहले तो विकीपीडिया ओपन कीजिएगा। विकीपीडिया में जब आप स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा इसका ऑफिशियल वेबसाइट का। आप इसको स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे कहीं वेबसाइट का कॉलम है, ठीक है, आप एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है डायरेक्टली आप ओपन कीजिएगा Rio Tinto dot com, R I O T I N T O dot C O M com, या फिर आप क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिएगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है R I O T I N T O Rio Tinto search करना है। पहला नंबर पे जो आएगा Rio-Tinto डॉट कॉम और ग्लोबल, बगल में एक ग्रीन कलर का टिक आएगा, तो ये ऑफिशियल साइन है कि हाँ ये ऑफिशियल वेबसाइट है। तो आप इसमें सेलेक्ट यानी कि क्लिक कीजिएगा। आप डायरेक्टली इसमें क्लिक कर सकते हैं, या कैरियर टैब में जाना चाहते हैं तो डायरेक्टली कर सकते हैं, अवेलेबल जॉब में जाना चाहते हैं तो डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं। बट मैं आपको तीनों रास्ता बताता हूँ कि आप कैसे जा सकते हैं। तो अवेलेबल जॉब में क्लिक कीजिएगा तो डायरेक्ट पेज में ओपन हो जाइएगा, कौन सा VACANCY खाली है नहीं है। कैरियर में क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कौन कौन सा सेक्टर का ये VACANCY निकालती है। बाकी मैं Rio-Tinto वाले वेबसाइट में क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा कैरियर टैब आएगा। देखिए यहाँ पूरा मैकेनाइजेशन से काम चलता है, यहाँ पे एक डेमो दिखा रहा होगा। कैरियर वाला जो टैब है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा रुक जाना है, एक सेकेंड, यहाँ क्लिक नहीं, क्लिक करने के लिए कर्सर को यहाँ पे लाना है और आप थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड। कर्सर को लाने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है। आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। आप चाहें तो डायरेक्टली इसमें क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आप फाइंड मोर में देख सकते हैं। आपके पास दो तीन ऑप्शन है। सबसे पहले एप्लीकेंट लॉगिन में जाके यहाँ पे अपना प्रोफाइल बना सकते हैं, ताकि आप जब चाहे लॉगिन कर सकते हैं। आपका सब कुछ यहाँ पे रजिस्ट्रेशन रहेगा, आपको एक आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। फिर आपको बार बार इसमें रिज्यूम अपलोड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बस अप्लाई करने का ज़रूरत पड़ेगा। ये तो एक तरीका हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कैरियर पे अपना कर्सर को लाइएगा। कर्सर को लाते साथ आपके सामने बहुत सारा पोर्टल खुल जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा सही से काम नहीं कर पा रहा है क्योंकि ये जो साइट है वो कुछ ज़्यादा प्रोटेक्ट कर दिया गया है, कुकीज़ के कारण खुल नहीं पाता है सही से, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा आपका ब्राउज़र सही हो। यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हूँ तो खुल जा रहा है, बाकी में शायद ना खुल पाए। मोजिला फायरफॉक्स और क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर, इसको छोड़ के शायद किसी में नहीं खुल पाएगा। तो यहाँ पे देखिएगा कर्सर को लाने पे जॉब में आपको बहुत सारा अपॉर्चुनिटी दिखेगा। यहाँ पे अवेलेबल जॉब होगा, अवेलेबल जॉब में आप क्लिक कर सकते हैं। कैरियर एरियाज में भी क्लिक करके आप देख सकते हैं कौन कौन से एरिया की VACANCY निकाली जाती है। ज्वाइन आवर टीम में आप क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप ग्रेजुएट वाला टीम में भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे भी आप चाहें देख सकते हैं। इसके बाद देखिएगा यहाँ पे लेफ्ट साइड में बहुत सारे कीवर्ड आएगा इस पर्टिकुलर जगह पे। जस्ट अ सेकंड में दिखाता हूँ। इधर पे देखिए बहुत सारे कीवर्ड आएगा, तो आपको इसको सेलेक्ट करना है, कैटेगरी कंट्री ऐसे करके आप फाइंड कर सकते हैं पर्टिकुलर उस जगह पे जॉब है कि नहीं। आप यहाँ कीवर्ड भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ कैटेगरी सेलेक्ट करता हूँ। कैटेगरी में माइनिंग का करता हूँ। आपके पास जो भी डिग्री हो, इंजीनियरिंग हो, कोई भी हो, सेल्स मार्केटिंग हो, आप देख सकते हैं। यहाँ पे सरफेस माइनिंग हो, कुछ भी देख सकते हो, ओपन कास्ट हो, अंडरग्राउंड हो, देख सकते हैं। आप अंडरग्राउंड में जाके देख सकते हैं कि अंडरग्राउंड को कोई VACANCY है या नहीं है, ठीक है। तो एट आठ रिजल्ट आ गया है, देखिए बहुत ज़्यादा इसमें VACANCY है यार। स्पेशलाइज्ड ड्रिल एंड ब्लास्ट का यहाँ पे भी निकला हुआ है, बहुत सारा VACANCY है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे भारत में थोड़ा कम VACANCY है, लेकिन हाँ ये सब पोस्ट बहुत कम कम है सर, पहले मैं बता देता हूँ, पोस्ट जो है बहुत कम कम है। बहुत सारा VACANCY है, एक्सपीरियंस्ड अंडरग्राउंड माइनर का है, अंडरग्राउंड शिफ्ट कोऑर्डिनेटर का, अंडरग्राउंड माइनर का है, सीनियर माइनिंग इंजीनियर का है, बहुत सारी VACANCY है, बहुत सारी VACANCY है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अंडरग्राउंड छोड़ते हैं, हम सरफेस पे आते हैं। सरफेस माइनिंग में क्या कुछ VACANCY है? जी बिल्कुल है, सरफेस माइनिंग में भी VACANCY है। सुपरवाइजर ड्रिल एंड ब्लास्ट का है, सीनियर प्रोडक्शन इंजीनियर का है, मोबाइल प्लांट ऑपरेटर का है, एडवाइजर माइनिंग इंजीनियर का है, ड्रिलिंग ब्लास्ट का है, सुपरवाइजर ऑपरेशन का है सरफेस माइनिंग में। जितने भी लोकेशंस है सब आपके अबॉर्ड के हैं। एक ऑस्ट्रेलिया का, ये ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया, ये ज़ाम्बिया का है, ये आपका यूएस का है, ऑस्ट्रेलिया का है, ऑस्ट्रिया का है, बहुत सारा अलग अलग कंट्री में ये VACANCY निकाला गया है। आप ऑफिशियल वेबसाइट में जाके ही इसको देखिएगा, जैसा मैं दिखा रहा हूँ। अब मैं डायरेक्टली माइनिंग पे आता हूँ। माइनिंग में भी कुछ VACANCY निकाली गई है Rio-Tinto ट्रेनिंग से प्रोग्राम में। आप चाहें तो इसमें ट्रेनिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो इसमें ट्रेनशिप भी कर सकते हैं। एक सेकंड ओपन हो गया, जस्ट अ सेकंड। तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे बहुत सारा VACANCY है। आपको जो सही लगता है, जो आपके लायक हो, आप भरिएगा ज़रूर, अगर आप अलग कंट्री में जा सकते हैं तो, ठीक है। बट मैं अभी आपके बारे में जो VACANCY के बारे में बात कर रहा हूँ वो है ग्रेजुएट इंजीनियर माइनिंग इंजीनियर का, जो कि वाईपिया में है, डब्ल्यू आई पी ए वाईपिया। तो वाईपिया क्या है बताते हैं थोड़ा देर में, पहले इसको आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा आपको वेट करना है। इसके बारे में हल्का आपको आइडिया दे देते हैं। ये जो है ये बेसिकली एक इंजीनियर का VACANCY है, जिसके लिए आपको डिग्री होल्डर होना ज़रूरी है, मतलब बी किए हैं या बीटेक किए हैं, इनफ है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। एक्सपीरियंस चाहिए जो बिल्कुल एक साल का भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, आप सिर्फ डिग्री किए हैं, फ्रेशर हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कंडीशन यही है कि 2022 का ये VACANCY है तो 2020 से पहले का आप नहीं किए हो, 2020, 21, 22 के इसी सेशन में किए हों और इस साल अगर अप्लाई कर रहे हैं, अ, मतलब फाइनल ईयर में है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या-क्या चाहिए? पहला तो ग्रेजुएटेड, मतलब बी बीटेक होना चाहिए, दो साल के अंदर होना चाहिए। आपका एक्सेलेंट वर्बल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए इंग्लिश में, मतलब इंग्लिश धाकड़ आना चाहिए, आप बोल सकते हो, लिख सकते हो, ठीक है, अच्छे से बात कर सकते हो, आपको प्रॉब्लम ना हो, ऐसा <clears throat> भाषा आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद कोऑर्डिनेशन स्किल यानी लीडरशिप का क्वालिटी होना चाहिए।
तो अभी सी बात है, ये सब जेन्युइन चीज़ें हैं। आपको क्या दिया जाएगा मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको वाईपिया एकोमोडेशन बेनिफिट दिया जाएगा। वाईपिया क्या है जो मैं बार बार कह रहा हूँ, तो एक इसके बारे में बताता हूँ। ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारा स्टेट है, जैसे इंडिया में बहुत सारा स्टेट है, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारा स्टेट है। उसमें एक स्टेट आता है क्वींसलैंड। ये एक स्टेट, जैसे इंडिया में झारखंड, उसी तरह से ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड। क्वींसलैंड में एक छोटा सा टाउन है, एक छोटा सा जगह है जिसका नाम है वाईपिया। जैसे हम कह सकते हैं कि धनबाद, जैसे झारखंड में एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है धनबाद, उसी तरह से क्वींसलैंड में एक छोटा सा जगह है वाईपिया। इस पर्टिकुलर जगह के लिए VACANCY निकाला गया और यहाँ का आबादी बहुत कम है। अगर ऑस्ट्रेलिया में कुछ स्टेट में आप जाते हैं तो बहुत कम आबादी है। यहाँ पे आबादी अगर मैं बात करूँ तो लगभग तीन हज़ार आदमी रहते हैं पूरे वाईपिया में, मात्र तीन हज़ार के आसपास। तो है ये सब बातें, आप अगर गूगल कीजिएगा तो गूगल करके देखिएगा वाईपिया के बारे में, आपको बड़ा मज़ा आएगा सुन के। समुद्र के किनारे छोटा सा टापू जैसा बना हुआ है, स्थित है। रिमोट एरिया का अलाउंस दिया जाएगा आपको, वाईपिया में एकोमोडेशन दिया जाएगा, हेल्थ कवर स्कीम दिया जाएगा जिसके तहत आपका और आपकी फैमिली का, इमीडिएट फैमिली का मतलब होता है माँ बाप, बेटा बेटी, पति पत्नी, इसको मेडिकल बेनिफिट दिया जाएगा। साथ ही साथ एक पैकेज ऑप्शन दिया जाएगा जिसमें आप चाहें तो रेंटल भी ले सकते हैं। अगर आपको क्वार्टर अच्छा नहीं लगता उस कंपनी का तो आप कहीं पे रेंट पे भी रह सकते हैं, वो रेंट जो है वो कंपनी भरेगा। मॉर्टगेज का पेमेंट ले सकते हैं, सुपर का ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको व्हीकल का फैसिलिटी दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आप जो गाड़ी या तो आप खुद का आना जाना कर सकते हैं या कंपनी भी आपको उपलब्ध करा सकती है, ठीक है। तो ये सब कुछ बेनिफिट आपको दिया जाएगा, जो बेसिक चीज़ें मैंने बताया। पैकेज के बारे में यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया है कि आपको क्या पैकेज दिया जाएगा। तो अभी आपको अप्लाई करना है, इसको अप्लाई कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो अप्लाई ऑप्शन होगा यहाँ पे, और देखिए चौदह अक्टूबर तक डेट है, चौदह अक्टूबर 2022 तक डेट है। जितना VACANCY मैंने आपको अभी बताया, खजाना है यार, Rio-Tinto खजाना। अगर, अगर आपको जॉब का दिक्कत है, अगर आप जहाँ जा सकते हैं तब, अगर आप नहीं जा सकते हैं तो सैल्यूट है आपको, अपने ही देश में रहिए, जॉब कीजिए, खोजिए, अगर मिल जाता है तो बेहतर है। अगर विदेश जा भी रहे हैं तो जॉब कीजिए, कोशिश कीजिए कि एक दो साल जॉब करने के बाद फिर वापस अपने देश ज़रूर लौटिए, वहाँ सीखने के लिए जाइए, ज़िंदगी बसाने के लिए अपना देश काफ़ी है। खैर यहाँ पे चौदह अक्टूबर 2022 का एप्लीकेशन क्लोजिंग का डेट है, इससे पहले आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहले ही आपको एक रिज्यूम बना के रख लेना है जो कि दो एम बी से कम का होना चाहिए, ठीक है। दो एम बी से कम का होना चाहिए आपका रिज्यूम, जिसमें आपका वो सारा डिटेल, एक्सपीरियंस, क्वालिफिकेशन सब इंक्लूड कर लेना है। यहाँ पे रिज्यूम अपलोड कीजिएगा, ईमेल आईडी डालना है, पहला नाम, लास्ट नेम, कंट्री कौन से देश से है और एरिया ऑफ इंटरेस्ट में माइनिंग लिख सकते हैं आप। इसको डालने के बाद आप इसको सबमिट कर देंगे, ठीक है। आप इसको ये दोनों को क्लिक करके आप इसको सबमिट कर देंगे। इसके बाद आपको मेल आएगा, मेल के बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू आपका माइक्रोसॉफ्ट एड से लिया जाएगा। मैं लिख देता हूँ माइक्रोसॉफ्ट एज। ये क्या होता है यार, सिंपल एक जूम जैसा ऐप होता है ना, वैसा ही माइक्रोसॉफ्ट एज भी एक ऐप होता है। उसको आपको अपना लैपी में इंस्टॉल कर लेना है और वेबकैम वगैरह का व्यवस्था कर लेना है। सामने आपको बैठ के फ्रंट टू फ्रंट इंटरव्यू देना है। कोशिश कीजिएगा नेट कनेक्शन अच्छा रहे, यानी वाईफाई को कनेक्ट करके आप इंटरव्यू दीजिएगा। इंटरव्यू के बाद फिर मे बी आगे आपका एक और इंटरव्यू हो, क्योंकि जनरली जो Rio-Tinto जैसी कंपनी होती है उसमें दो राउंड, दो फेज़ का इंटरव्यू होता है। पहला राउंड में आपका टेक्निकल राउंड होगा, सेकंड में आपका प्रोफेशनल और पैसा कौड़ी जो एचआर वाला राउंड होता है वो होता है। उसके बाद फिर आपको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। पैकेज का डिस्कशन सेकंड राउंड में होता है और फिर आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, जा सकते हैं। तो पहले आपको वहाँ जाना नहीं है, अप्लाई करना इसी में, भारत में ही बैठे बैठे सब डिसाइड कर लेना, उसके बाद आप जा सकते हैं कंपनी में, ठीक है। चलिए, तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अगर ऐसे ही इंटरनेशनल VACANCY और देखना चाहते हैं अलग-अलग कंट्री में, ठीक है, तो बहुत सारी कंपनी का मैं कोशिश करूँगा, दो कंपनी के बारे में छोड़ के, एक फादर ऑफ कोरोना <clears throat> जाके फ़ायदा नहीं है, मर मुरा जाइएगा, और एक पाकिस्तान है जो सेफ नहीं है। तो ये दो देश को छोड़ के बाकी कोई भी देश के बारे में अगर आप कमेंट कीजिएगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा इंटरनेशनल वैकेंसीज़ के बारे में, कंपनी के बारे में, क्योंकि ये दोनों देश में खुद VACANCY नहीं है, लोग मरे पड़े हैं, तो फिर वहाँ जाके फ़ायदा क्या है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, एक लाइक कीजिएगा, और ऐसा वीडियो और चाहिए क्या ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।